दोस्तों आज की वीडियो में हम आपके लिए बताने वाले हैं कि kreditbee application की लिमिट को कैसे इंक्रीज करें। जी हाँ दोस्तों, अगर आप kreditbee application की लिमिट को इंक्रीज करना चाहते हैं तो बहुत ही आसानी से अपनी लिमिट को इंक्रीज कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने पहली बार kreditbee application से लोन लिया है और उसका जो भुगतान है वो आप धीरे धीरे कर चुके हैं, आपकी लास्ट ई एम आई बची है और आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन आ रहा है और होम पेज पर आपके सामने इस प्रकार के जो लोन है बैंक ट्रांसफ़र करने के, परचेस ई एम आई करने के, वो इस प्रकार से लॉक होकर आ रहे हैं। आपका लोन है वो अनलॉक नहीं है। तो दोस्तों आपके लिए बता दूं कि जब तक आप इस ई एम आई को पे नहीं कर देते हैं, लास्ट जो ई एम आई है आपकी, तब तक आपकी लिमिट को इंक्रीज नहीं किया जाता है। सबसे अच्छी बात kreditbee application में दोस्तों ये है कि अगर आप अपना जो पेमेंट है, जो लोन का जो ड्यू पेमेंट है वो टाइम टू टाइम करते हैं तो आपकी हंड्रेड परसेंट आपकी लिमिट बढ़ जाएगी। जैसे कि मेरे केस में मैंने अठारह हज़ार का लोन अप्लाई किया था और लास्ट ई एम आई मेरी आठ अप्रैल की है और आज आठ अप्रैल है और मेरा लोन का अमाउंट है यहाँ पर कोई भी खुलकर नहीं आ रहा है, सभी लॉक आ रहे हैं। लेकिन जैसे ही मैं इस ई एम आई को पे कर दूंगा, ऐसे ही मेरी जो लिमिट है जो यहाँ पर पच्चीस हज़ार की है जो यहाँ पर खुलकर आ जाएगी। यहाँ पर सभी ताले खुलकर आ जाएंगे। जैसे कि मेरे केस में यहाँ पर चार लाख का पर्सनल जो लोन है, सैलरी लोन भी खुलकर यहाँ पर आ रहा है। आपके लिए दिखा दूँ तो यहाँ पर अगर मैं लेना चाहता हूँ तो ये इसके लिए भी अप्लाई मैं कर सकता हूँ, लेकिन मुझे करना है अपनी लिमिट को इंक्रीज जो मेरी बैंक में ट्रांसफ़र करने की है। तो लिमिट को इंक्रीज करने के लिए मैं इस ई एम आई को चलिए आपके सामने लाइव प्रूफ करके दिखाता हूँ। पे कर देता हूँ, पे नाउ के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर यू पी आई आ जाएगी, जो आपकी यू पी आई होती है, मैं यू पी आई को सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने पेमेंट कर कर दिखा देता हूँ। चलिए यहाँ पर यहाँ पर पेमेंट करके आपके सामने लाइव प्रूफ करके दिखाऊंगा और जो मेरी ई एम आई है वो यहाँ पर लाइव प्रूफ आपके सामने पेमेंट हो जाएगी। तो यहाँ पर मैंने यहाँ पर सभी डिटेल्स भर ली है। उसके बाद यहाँ पर पेमेंट भी यहाँ पर कर दिया है। इसके बाद यहाँ पर पेमेंट सक्सेसफुल हो जाता है। उसके बाद डन के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ और आ जाता हूँ kreditbee के ऑप्शन पे। तो यहाँ पर लोन का जो रीपेमेंट है किया जा रहा है। जैसे ही यहाँ पर लोन का रीपेमेंट कर दिया जाता है उसके बाद यहाँ पर आपके लिए कुछ देर का वेट करना है। यहाँ पर लिख कर आ रहा है कि पेज ऑटोमेटिकली ही रिफ्रेश कर दिया जाएगा। ऑटोमेटिकली रिफ्रेश यहाँ पर हो चुका है और यहाँ पर देखता हूँ कि मेरे जो लोन का अमाउंट है कौन कौन सा अनलॉक होकर आएगा। तो यहाँ पर आपके लिए कुछ देर का वेट करना होगा। तो चलिए दोस्तों वेट कर लेते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर मेरा लोन का पेमेंट है यहाँ पर सक्सेसफुल हो चुका है। ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। फैचिंग चल रही है। जैसे कि मैंने आपके लिए दोस्तों बताया था कि यहाँ पर मैंने जो लिमिट को जो यहाँ पर मेरा लोन का रीपेमेंट था यहाँ पर टोटल यहाँ पर हो चुका है और होम पेज पर मेरा यहाँ पर देखिए दोस्तों का पच्चीस हज़ार का लोन खुलकर आ चुका है। यहाँ पर अगर मैं पच्चीस हज़ार का इस लोन के लिए अप्लाई करता हूँ ये भी कर सकता हूँ। और दोस्तों यहाँ पर जो परचेज ई एम आई है जो यहाँ पर जो जो है जो पच्चीस हज़ार का छः मंथ के लिए मिल रहा है। तो इसके लिए मैं दोस्तों क्या करता हूँ, अगर आप करेंगे तो आपके लिए जैसे कि फ्लिपकार्ट से या अमेजोन से जो ई वाउचर होता है वो आपके लिए यहाँ पर परचेस करना होता है, लेकिन मुझे करना है बैंक में ट्रांसफ़र। दोस्तों ये यहाँ पर लिखा पच्चीस हज़ार की लिमिट है जी, यहाँ पर मेरी लिमिट इंक्रीज हो चुकी है। अगर आप टाइम टू टाइम पेमेंट करते हैं kreditbee एप्लीकेशन का तो हंड्रेड परसेंट आपकी लिमिट इंक्रीज होगी दोस्तों। और आप अगर टाइम टू टाइम नहीं करते हैं, अगर आप कोई भी ई एम आई मिस कर देते हैं एक दिन दो दिन, तो जो उस पर ओवरड्यू चार्ज लगता है वो अगर आप चार्ज दे देते हैं तो हंड्रेड परसेंट तब भी आपकी लिमिट इंक्रीज कर दी जाएगी। दोस्तों kreditbee एप्लीकेशन मैं बहुत पहले से ही यूज़ कर रहा हूं, तो आपके लिए किसी भी तरह की अगर दिक्कत आती है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है। अगर आपकी लिमिट इंक्रीज नहीं हो रही है तब भी मुझे ज़रूर बताना है। अगर मैं पच्चीस हज़ार का लोन अप्लाई करता हूँ तो यहाँ पर दोस्तों देखिएगा पच्चीस हज़ार का लोन यहाँ पर दोस्तों मुझे यहाँ पर बोलना है कि आप पच्चीस हज़ार का ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मुझे बढ़ाकर इनने अब बत्तीस हज़ार का कर दिया है कि मैं बत्तीस हज़ार तक का लोन सात मंथ के लिए अप्लाई कर सकता हूँ। देखिए दोस्तों यहाँ पर ऑटोमेटिकली ही मेरी लिमिट को इनने ज़्यादा इंक्रीज़ कर दिया है, क्योंकि मैं पेमेंट है टाइम टू टाइम करता हूँ और यहाँ पर आसानी से पच्चीस बत्तीस हज़ार का लोन मैं आसानी से यहाँ पर अप्लाई कर सकता हूँ दोस्तों। तो यहाँ पर आपके लिए लिमिट इंक्रीज करने का एक ही फंडा है कि आप दोस्तों लिमिट इंक्रीज करना चाहते हैं तो टाइम टू टाइम पेमेंट करिएगा। I hope मेरे द्वारा बताई गई जानकारी आपके लिए पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों।